हेलो राइडिस कैसे आसब दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करने वाले है टॉफ फॉर न्यू बाइक के वारे में अगर आप एक कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हो या फिर आप रेगुलर परपेस के लिए एक न्यू स्पोर्ट बाइक परचेस करने का सोच रहे हो जो तो वीडियो के सुरुवात करते हैं नमबर एक वाली बाइक से नमबर एक पर यामहा की FJ-FI V3 दोस्तों अगर आपको एक ऐसी बाइक चीज जिसमें आपको बढ़िया लूक, माइलेज अच्छा पावर परफॉमेंस देखने को मिल सके तो आप इस बाइक को परचेस कर सकत जिसमें आपको काफी सारे फीचर्स भी देखने के लिए मिल जाएगा, जैसे Bluetooth connectivity के साथ, stand alarm, USB charging port, turn-over-turn navigation जैसे फीचर्स देखने के लिए मिल जाएगा, बाइक का जो curve वेटे वह 136 kg है, अगर हम बाइक के breaking start को बाइक बात करें तो बाइक में आपको dual disc brake के साथ, single cylinder EBS का feature देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि safety के purpose से काफी अच्छी बात है, बाइक में आपको 13L का fuel tank up city देखने के लिए मिल जाता है, ये बाइक आपको city riding पे 55 KMPL का mileage आराम से देदीगी, बाइक के अगर engine के बाइक में बात करें तो बाइक में आपको 149 CC का single cylinder four stock four one air cool engine देखने दो नमबर पे hero की extreme 160 R4 V, बात करें के सबसे पहले बाइक के engine के बाइक में आपको 163 CC का air cool engine देखने के मिलता है, जो कि maximum power produce करता है 16.6 BHP की और maximum torque generate करता है 14.6 Nm की, बाइक में आपको 5-speed gearbox manual का setup देखने के लिए मिल जाता है, बाइक के अगर front look के बाइक में बाइक के बाइक बाइक के front में आपको LED headlight का setup देखने के लिए मिलेगा, बाइक के indicator है वो आपको LED में देखने के लिए मिलते हैं, बाइक के rear में आपको LED tail light का setup देखने के लिए मिल जाएगा, दोस्तों, बाइक में आपको कौफी जादा power देखने के लिए मिल जाता है, बाइक के अगर suspense setup क आपकोगा सिउख जो सिंगल चानल ले पीचर देख लिए चंज येगा है। बाइक आपको E20 model के साथ देखने करें मिलेगा जो कि BA6 Phase 2 वाले इंजन है अगर उस बाइक के प्राइजिंग के बारें बात करें तो यह बाइक आपको एक लाग बावन हजार के अगर प्राइज पर आपको प्रोजिक्टर लाइट का सटप देखने करें मिलेगा बाइक के ब आपको LED में देखने करें मिलेंगे अब बाइक के रेयर में आपको LED टेल लाइट के सटप देखने के मिलेगा जायेगा दोस्तों बजाच कंपनिने इस बाइक में काफि सारे मीजर अपडेट्स पी के है बाइक में आपको 149 CC का सिंगल सिलेंडर 4 टोक 4 पोल एर कूल इंजन देखने का मिलता है जो कि maximum power produce करता है 14.29 BHP की maximum torque generate 13.5 Nm बाइक में आपको 5-speed gearbox manual का setup देखने के लिए मिल जाता है suspension में bike के front में telescopic fork rear में आपको rear shock suspension का setup देखने के लिए मिल जाएगा bike के ब्रेकिन setup बाइक में बात करें तो bike में आपको single channel EBS का feature देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तों ये bike आपको city riding पे 50 KMP का mileage आराम से देगी bike में आपको 14.0 fuel tank capacity देखने के लिए मिल जाता है bike आपको U20 model के साथ देखने के लिए मिलेगा जो कि B6 phase 2 वाले engine है अगर हम आपको pricing के बाद करें तो ये bike आपको 1,40,000 के और प्रैस पर अबलेवल हो जाएगा number 4 वाली bike के बाद करें तो वह है hero के extreme 125 आप दोस्तों बाइक का जो लुक और डिजाइन बहुत इजाद सांदार है bike में आपको total 3 color option देखने को मिलता है bike के अगर front look के बाद के बाद करें तो bike के front में आपको LED के setup देखने के लिए मिलेगा bike के जो indicator है वह आपको LED में देखने के लिए मिलेगे यह bike आपको 60 MPL का मालेज 15 से देदेगी अगर हम bike के braking start के बाद करें तो bike में आपको IBS और single-channel leverage का feature देखने के लिए मिल जाएगा bike के front में आपको 37 mm के telescopic और rare में आपको hydraulic shock observer का assessment setup देखने के लिए मिल जाएगा bike आपको E20 model के साथ देखने के मिलेगा जो कि BS6 phase 2 वाले engine होगा अगर हम इस bike के प्राइजिंग के बाद करें तो यह bike आपको 1,15,000 के price point पे लिए हो जाएगा दोस्तों आपको इन सभी bike में से कौन से bike अच्छे लेगे नीचे comment box में लिखे जूट जाना वीडियो अच्छे लेगे तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना वा बेल रिकन को जोड़